तो पहले लेसन में हमने जाना था ताल जपताल के बारे में आज हम जानेंगे ताल कहरवा ताल के बारे में इसमें आठ मात्राएं होती हैं तो इसमें एक ताली और एक खाली होती है इसे कहरवा ताल को हम भांगणा ताल भी कहते हैं और इसे जब हम बजाते हैं डोलक में तबले में ये सब में बचती है तबले में नाल में तो इसके बजाने का पैटन कैसे होता है मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ एक बर फिर से आपको हाथ में ताली खाली इसकी करके दिखाता हूँ आपको महत्पून जो चीज है इसमें आपको ये याद रखना पड़ेगा कहां पर ताली पड़ी है कहां पर खाली है किस मात्रा में मात्रा कैसे जाने आती है धा, वन, गे, टू, न, तीन ऐसे करके आपको धा, गे, न, ती, न, कधे, न 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, धा मतलब वन फिर से हम वापस लोटके वन पे आ गए है तो ये चीज याद रखिए मैं फिर से एक बार ताली खाली में आपको दिखा रहता हूँ और मैं एक चीज और बोलना चाहूँगा ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है इसे पेरेंस कर सकते हैं, ग्रेंट पेरेंस कर सकते हैं सब लोग अपने टाइम को यूटिलाइस कर सकते हैं कुछ नया सीख सकते हैं धन्यवाज स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, स्टे हैट होम